हेलो दोस्तों तो कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पर आप लोगों का। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं india legends versus Sri Lanka legends की मैच के बारे में। आपको बता दूं ये मैच थर्ड मैच है, आपने दो मैचेस ऑलरेडी देखे हैं। पहला मैच india legends जीती, दूसरा मैच श्रीलंका लेजेंड्स, और अब इनका आपस में मैच है। लेकिन इस मैच में वेन्यू चेंज हो गया है, नया वेन्यू है doctor D Y Patil sports academy Mumbai में ही। पहले दो मैचेस आपको आइकॉनिक वानखेड़े स्टेडियम में देखने को मिले थे। और जो पिच है यहाँ पे आपको बता दूँ बैटिंग फ्रेंडली एक्सपेक्टेड है। अभी रिसेंट मैचेस में फिफ्टीज़ और हंड्रेड्स भी हुई हैं, काफ़ी न्यूज़ में भी आया था ये ग्राउंड के बारे में कि अच्छे यहाँ पे रन्स आपको देखने को मिल सकते हैं। हालांकि इस मैच के लिए आपको मैं पूरा टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा क्या पिच है। जैसे मैंने लास्ट मैच में आपको बोला था जस्ट गो फॉर स्पिनर्स, आपने देखा लास्ट मैच में क्या हुआ। जेसन करेजा दो विकेट लेके गए, जेवियर दहोटी दो विकेट लेके गए, रंगना हेराथ, तिलक, तिलक रत्न दिलशान, सबने विकेटें ली थी। तो यहाँ पे आपको मैं अपडेट कर दूंगा वो सब टेलीग्राम में। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो आप cric11forecast सर्च करके ज्वाइन कर लें। india legends के बारे में आपको बता देता हूँ, सचिन तेंदुलकर यहाँ पे ओपनिंग करेंगे वीरेंद्र सहवाग के साथ, दोनों राइट हैंडेड बैट्समैन हैं। मोहम्मद कैफ नंबर तीन पे आ रहे हैं, युवराज सिंह नंबर चार पे दिखेंगे आपको। लास्ट मैच में गोनी को प्रमोट किया गया था। समीर दिघे हैं India के विकेट कीपर, हालांकि इनकी बल्लेबाजी नहीं आई लेकिन विकेट कीपिंग से ही काफ़ी पॉइंट दे दिए इन्होंने। इरफान पठान है left hand batting plus left arm fast, सिर्फ दो ओवर कराए थे लेकिन इन्होंने ब्रेन लारा को काफ़ी अच्छा आउट किया, स्टंप हो गए थे ब्रेन लारा, या I think उसे कॉट विकेट दिया गया था, बट, uh, उनमें रोल रहा था समीर दिघे का और इरफान पठान का। मनप्रीत गोनी मेरे हिसाब से इस मैच के लिए सबसे अच्छे डिफरेंशियल पिक है मनप्रीत गोनी, क्योंकि काफ़ी कम लोग ले रहे हैं। लास्ट मैच में सरप्राइजिंगली मेरे को अच्छा नहीं लगा इनको जिस तरीके से यूज़ किया गया था। मैं क्यों ऐसा बोल रहा हूँ, क्योंकि इनको पावर प्ले में ही स्टार्टिंग में तीन ओवर करवा दिए गए थे, शायद लास्ट में एक ओवर मिलता मनप्रीत गोनी को तो वो विकेट भी ले पाते और ये लंबे चौके छक्के भी लगा लेते हैं। बॉलिंग कैटेगरी में गिवन ज़रूर है लेकिन बल्लेबाजी काफ़ी अच्छी कर लेते हैं। साईराज बहुतुले हैं जो लेग स्पिन कर रहे हैं, हो सकता है आपको बता दूं कि इनको ज़्यादा ओवर मिले, ये भी एक अच्छी डिफरेंशियल पिक बन सकती है। लास्ट मैच में दो ओवर डाले इनको, यहाँ डैरन गंगा ने एक दो ज़रूर शॉट लगा दिए थे, नहीं डैरन गंगा ने नहीं, इनको एक दो शॉट ज़रूर पड़ गए थे, I think पड़े थे, एक सिक्स पड़ा था इन्हें, हयात से पड़ा था इनको सिक्स में अगर सही हूँ तो। और ख़राब बात ये थी कि उसके बाद इनको ओवर नहीं मिला, लेकिन ये प्लेयर अच्छे हैं, एक्सपीरियंस्ड है, विकेट निकाल सकते हैं। आपको अगर मैं इनके बारे में बताऊँ, राजस्थान रॉयल्स के अभी भी ये स्पिन के कोच हैं, तो हाईली रेटेड है डोमेस्टिक सर्किट में, इस साल भी कोचिंग करने वाले हैं स्पिन बॉलर्स की, मिलकर इस सोडी और साईराज बहुतुले राजस्थान रॉयल्स के। बाकी मुनाफ पटेल है, राइट आर्म मीडियम रहेंगे। प्रज्ञान ओझा तैंतीस ईयर के हैं, left arm fast, left arm orthodox हैं, मैंने फास्ट बोल दिया गलती से, सबको पता है प्रज्ञान ओझा स्पिनर है। पहले मैच में भी दो विकेटें लेके गए थे, I think same he over में दोनों विकेटें निकाल ली थी, एक कैच हो गए थे, मोहम्मद कैफ ने कैच लिया था और दूसरा इन्होंने स्टंप किया था। ज़हीर खान है, बहुत अच्छी बॉलिंग कर रही थी इन्होंने, हाईली इंप्रेसिव और एक बहुत बढ़िया कैच भी। स्पीड इनकी ज़रूर कम हुई है लेकिन स्विंग आज भी है कलाइयों में और उसका इन्होंने उपयोग किया, बॉल स्विंग करी और प्लेयर्स को आउट भी किया। इन्होंने डैरन गंगा को बोल्ड किया था, उसके अलावा इन्होंने डेथ में आके फिर विकेट भी ली थी और एक कैच भी बेहतरीन पकड़ा था मुनाफ पटेल की गेंद पे।
बेंच पे आपको यहाँ पे मैंने सायाज बहुतुले लिखा तो वह ये गलत है क्योंकि ये खेलने वाले हैं। तो आपको जो दो प्लेयर्स बेंच पे दिखने वाले हैं वो अभय कुरुवाला है और संजय बांगड़ा है। संजय बांगड़ा एक अच्छे प्लेयर है, अगर खेलते हैं आप ज़रूर ट्राई कर सकते हो। बांगड़ा आपको बता दूं मीडियम डाल भी सकते हैं और बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। श्रीलंका लेजेंड से देखोगे तो इनके पास रोमेश कुलावित्राना है जो लास्ट मैच में अच्छे खेल रहे थे, लगभग तीस की इनिंग्स खेली और नॉट आउट थे, लगभग अंपायर ने आउट दे दिया था। काफ़ी टफ डिसीजन था बट ठीक है। ये थोड़े नाराज़ थे, हालांकि लास्ट में पता लगा कि अंपायर्स कॉल ही था। तिलक रत्न दिलशान जिन्होंने बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों करी। मारवन अट्टापट्टू जिनको इस मैच की एक और डिफरेंशियल पिक अच्छी है, तो मैंने आपको तीसरी डिफरेंशियल पिक बताई है इस मैच की। चमारा कपुगेदरा लास्ट मैच में हमने लिया, बहुत कम लोग लाए थे, इस मैच में मैं लूँगा। मिड विकेट लॉन्ग ऑन पे फील्डिंग कर रहे हैं, लॉन्ग ऑन पे ही आई थिंक इन्होंने दो कैच पकड़े हैं लास्ट मैच में। बल्लेबाजी भी करेंगे, सबसे फिट प्लेयर इस टीम में है, तो इन पर काफ़ी दारोमदार है बल्लेबाजी का। उपुल चंदना चंदना है, बाकी उपुल चंदना आपको तो लेग स्पिन करते हैं, राइट हैंड बैटिंग भी करते हैं। सेना नाइके हैं, फरवीज़ मारूफ जो कि लास्ट मैच में थोड़ी लग गई थी, लेकिन उम्मीद है कि खेलने वाले हैं ये मैच, क्योंकि लगने के बाद भी आके इन्होंने जैसे तैसे एक ओवर डाला था। अजंता मेंडिस है जिनको लास्ट मैच में बल्लेबाजी भी करवा दी गई थी ऊपर। Chaminda Vaas left hand batting left arm fast. Muttiah Muralitharan और रंगना हेराथ। रंगना हेराथ मेरे हिसाब से इनके लिए सबसे बेहतरीन बॉलर रहे थे, लेकिन केवल दो ओवर करवाए गए इनसे। मुरलीधरन जादूगर हैं, लेकिन सिर्फ तीन ओवर करवाए गए और लेकिन उन तीन ओवर में बिल्कुल ख़राब बॉलिंग करी थी इन्होंने। और India के सामने India पता है आपको स्पिनर्स को अच्छा रीड करती है, तो क्या उतने कामयाब होंगे देखना होगा। बेंच पे आपको बता दूं सेना नाइके का नाम लिखा ज़रूर हुआ है, लेकिन ये खेलने वाले हैं, ये लास्ट मैच से रह गया क्योंकि मैंने आज इनको उपुल चंदाना और इनको प्रोबेबल इलेवन में डाला है क्योंकि ये लास्ट मैच खेले थे। बाकी विजय सिंघे मुझे लगता था खेलने चाहिए, लेकिन ये आप कह सकते हो कि एक एम्बेसडर टाइप है, क्रिकेट में उतना इनका रुचि नहीं है, हो सकता है आपको कभी खेलते दिखे। रुचि नहीं है का क्या मतलब है, हर टीम का एक एक ऑलमोस्ट ऐसा प्लेयर है जो किसी और फील्ड का है लेकिन स्क्वाड में रखा गया है। India के भी एक है, वो आपको एक आधा मैच ज़रूर खेलते दिखेंगे। मलिंदा वर्णपुरा एक यंग प्लेयर, यंग प्लेयर कह रहा हूँ, एक चालीस वर्षीय प्लेयर, माफ़ कीजिएगा, एक बढ़िया बल्लेबाज, लेकिन और मैं इनकी टीम में देख रहा हूँ तो सारे बॉलर भरे पड़े हैं। उप्पल चंदाना मेन बॉलर जो कि बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, तो मैं समझता हूँ कि मलिंदा वर्णपुरा को क्यों नहीं खिलाया गया, ये तंग कर सकते हैं गेंदबाजों को, तो इनको खिलाना चाहिए था। बाकी थिलन तुषारा के बारे में बता दूँ, लेफ्ट आर्म मीडियम है, साथ ही साथ आपको थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी करते दिखते हैं। मैंने आपको बताया था लास्ट मैच में रिसेंटली एक डोमेस्टिक मैच में दो सौ करा था, अपने करियर में तो बॉलर रहे हैं, लेकिन रिसेंटली डोमेस्टिक मैचेस में इन्होंने रन्स भी किए हैं। और क्या कहते हैं, जो इन्होंने दो सौ किए वो करे तो एक लॉन्ग फॉर्मेट में थे, फोर डे मैच में, लेकिन इससे ये साबित होता है बल्लेबाजी भी करने लगे हैं। सचिन को अपने करियर में दो बार आउट कर चुके हैं लिमिटेड ओवर्स में, तो आप समझ सकते हो कितने इंपॉर्टेंट है। वनडे में सचिन को आई थिंक एक बार आउट किया है या दो बार आउट किया है।
दोस्तों, अगर आप अभी तक टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हैं, केवल और केवल cric11forecast सर्च कर लीजिए, आप आराम से टेलीग्राम पे आ जाएंगे और आपको यहाँ जुड़ने का यह फ़ायदा, आपको सारा अपडेट कर दूंगा और फ्री क्रिकेट नॉलेज मिलती है। जुड़ने के लिए आपको cric11forecast सर्च करना है विदाउट स्पेस। अगर आप ये सर्च कर लेते हो बिना स्पेस के तो आपको चैनल मिल जाएगा। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक यूट्यूब को सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन भी कर लीजिए। अब हम विकेट कीपिंग सेक्शन में बात करें, ज़्यादा जनता गई है समीर दिघे के साथ, लेकिन मैं यहाँ पे कल्लू विथरना के साथ जाना चाहूँगा क्योंकि इन्होंने बल्लेबाजी करी थी पहले मैच में और दिघे के सारे पॉइंट स्टंपिंग और कैचेस के थे। बल्लेबाजी में आप पास काफ़ी बेहतरीन ऑप्शन है, जो मुझे पांच सबसे बेहतरीन ऑप्शन लगी वो पांच टॉप पे आपको दिख रही हैं फिलहाल। डिफरेंशियल्स में आप पास मोहम्मद कैफ बहुत अच्छी है, नंबर तीन पे आ रहे हैं। अट्टा पट्टू बहुत अच्छी है, नंबर तीन पे आ रहे हैं, यानी एक एक विकेट आउट होने पे। प्लस कैफ लॉन्ग ऑन पे फील्डिंग भी कर रहे हैं, जो कि इनको बड़ी ऑप्शन बना देता है। युवराज सिंह को यहाँ थर्ड आप कह सकते हो कि इसके अंदर थर्टी आठ सर्कल के अंदर फील्डिंग करवाई गई थी, अच्छी करी, लेकिन यहाँ पे आपको बता दूँ उतने बल्लेबाजी से इनसे आप एक्सपेक्ट कर सकते हो पॉइंट्स, और साथ में इन्होंने गेंदबाजी का एक ओवर किया था, तो ये ध्यान रखना। कप्पू गेदरा को बिल्कुल नहीं छोड़ना है। सचिन और सहवाग काफ़ी अच्छे लगे थे, दिलशान ने तो ओवर भी डाले थे, इनफैक्ट लास्ट ओवर भी दिलशान ने ही डाला था। ऑलराउंडर्स में फरवीज़ मारूफ ठीक है, गेंदबाजी करते हैं, हालांकि इंडिया के सामने शायद उतनी अच्छी ना कर पाएँ, प्लस बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। इरफान पठान मैं अभी भी कहूँगा इंपॉर्टेंट है। सचित्र सेना नायका ने बल्लेबाजी भी करी, गेंदबाजी भी करी और कैचिंग पोजीशंस पे भी थे मिड विकेट पे, तो ये कुछ तीन प्लेयर है जिनको आप ट्राई कर सकते हो। बहुत उल्ले को अगर आप ट्राई करना चाहो only for grand league, small league में नहीं, वरना पूरा अगर खेलते हैं तो एक डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं। अभी के लिए जिन डिफरेंशियल पिक पे आपको फोकस करना है वो कैफ और अट्टा पट्टू हैं, लेकिन मेरी जो favourite differential pick of the match है वो यहाँ पे कौन सी रहेगी, मनप्रीत गोनी, जिन केवल बारह परसेंट सिलेक्शन है। गेंदबाजी सेक्शन में जहीर खान, मुनाफ पटेल, प्रज्ञान ओझा, रंगना हेरथ और साथ साथ आप यहाँ पे एक और प्लेयर जिसे ट्राई कर सकते हो वो यहाँ पे रहेंगे मनप्रीत गोनी। तो ये कुछ ऑप्शंस है आपके पास। आपको पता होगा कि मेंडिस ने काफ़ी अच्छा किया हुआ है इंडिया के आगे, तो मेंडिस को भी ट्राई कर सकते हो। प्लस ये लास्ट में जो बल्लेबाजी करने जल्दी आ गए थे, गेंदबाजी उतनी इन्होंने करी नहीं, तो थोड़ा ये मैच ऐसे हैं कि कहना मुश्किल है कि इसको क्या कराया जाए। अभी के लिए जो मैंने अपना स्क्वाड क्रिएट किया था ये आपको दिख रहा है, इसमें सहवाग को कप्तानी दी गई है और कप्पू गेदरा को वाइस कैप्टनसी। दिल मेरा सच बताओ तो युवराज के साथ कैप्टन जाने का है और इसमें सचिन आपको नहीं दिख रहे, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप चाहें सीधा सीधा युवराज की जगह सचिन ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। सेम ही टीम में सचिन भी आप ले पाएंगे। ये आपको ऐसा सा कुछ स्क्वाड दिखने लगेगा। फिर कप्पू गेदरा मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट प्लेयर साबित होंगे। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ, क्योंकि ये सबसे यंग प्लेयर हैं इन टीम्स में, एक ओझा और एक कप्पू गेदरा आई थिंक तैंतीस वर्षीय हैं, बाकी सब बड़े हैं। लेकिन बड़ी बात यह कि कप्पू गेदरा फर्स्ट मैच में फॉर्म में लगे थे, एक खराब शॉट से आउट हुए और फील्डिंग लॉन्ग ऑन पे कर रहे हैं, कुछ इंपॉर्टेंट बन सकते हैं।
हर बंदा यहाँ वीरेंद्र सहवाग को कप्तानी दे रहा है। मैं आपको सजेस्ट करूँगा बिल्कुल ग्रैंड लीग में आप इनको कप्तानी ना दें, किसी और को दें, क्योंकि भेड़ चाल है, सब लोग इनको दे रहे हैं, नो डाउट बेस्ट हैं, लेकिन आप बिल्कुल बाकियों को ट्राई करें, क्योंकि ज़रूरी नहीं है हर मैच में आके साठ सत्तर करें। चमिंदा वास इनको पहले ओवर में कंपटीशन दे सकते हैं और विकेट निकाल सकते हैं इनका, क्योंकि चमिंदा वास जो है स्विंग पे रिलाई करते हैं और सहवाग का आपको पता है स्टार्टिंग में कुछ फीट मूवमेंट का प्रॉब्लम रहता है, बट ये है कि लेजी एलिगेंस है सहवाग में, बिना पैर के भी लंबे चौके छक्के लगा देते हैं स्टार्ट में और बॉलर हैरान परेशान हो जाता है। टेलीग्राम आपने ज़रूर जुड़ जाना है, cric11forecast सर्च करना है विदाउट स्पेस, भूलना नहीं है।